तो हलो गाइस वेलकम टू माय चैनल दोस्तों कैसे हैं आप आई होप आप बहुत अच्छे होंगे दोस्तों आज हम जहां जा रहे हैं गाइस वह है रेलवेटेशन जबलपुर का आप मेरे पीछे बोड लगा हुआ देख रहे होंगे कि कृबेष जबलपुर रेलवेटेशन में आपका स्वागत है तो चलते हैं हमारा स्वागत हो ακो गया है तो लेस्तों तो हम लोग === और आप मेरे पीछे देख रहे हैं कि पीछे लिखा भी हुआ है जबलपुर और गाइस मैं आपको बता दूँ कि जैसा एक तरफ का फ्रेंड यह है तो उस तरफ भी एक फ्रेंड है तो और मैं अंदर जा रहा हूं अंदर जाके टिकेट लेता हूं अगर प्लेट फार्म की ट दिखाऊंगा वरना मैं आपको बाहर का दिखाके अपने वीडियो का एंड कर दूंगा वगाइस चैनल में ना यह आयो तो सब्सक्राइब जरू करिए दोस्तों तो मेरे बीशे देखिए गाइस यहां पूरी पार्किंग है और सामने का वीव देख लो गाइस यह देखो पूरा और यह देखिए मैं आपको रेल का इंजन दिखाता हूं तो आप देख रहे हैं यह पुराने जमानी की देल जो क्योले से चल्टी भी इस तरीकी की तरीकी कर यह रेल का इंजन राइस पुराने जमाने का जो बहले चलता था और यह देखिए गाइस तरीके का व्यूव है ना रेल वेटेशन का यह देखिए तो चलते हैं अंदर चलके टिकेट लेते हैं टिकेट मिली तो अंदर नहीं तो बहार फाइनली गाइस हमको टिकेट मिल गई है यह टिकेट 10 रोपे की टिकेट आईए गाइस तो हम चलते है अंदर आपको चल के अंदर का विगुद दिखाते हैं और याइस यह जो मेरी टिकेट है 10 रूपे की टिकेट है आई कि देखे 10 रूपे की टिकेट है यह अगर यह बिना टिकेट के मैं जाता तो पुलिस वाले मालनों पकड़ लेते तो मजह तो बहूँ लंबा जरूमाना लग जाता चलते हैं जबल पूर में आपको दिखाता हूँ घंट लैस फुरी देखिए हैं तो गाइज यह रेलवे टेशन जबलपूर सहर का रेलवे स्टेशन है यह तरीके का बना जा रहा है गाइस देखिए और यह जो आप देख रहे है न यह सीधा भौपाल नैनपूर नहीं बहुत सारी रूड निकलता है गाइस यह रूड और यह बाला जो रूड़े काईस यह सीधे कटनी होते हुए रायपोर दिल्ली लखनाव बनारा यह वाला रूड निकल जाता है तो तो गाइस अभी हम चलते हैं चलके यहां देखते हैं कि किस तरीके से नहीं जा रहा है आप देख रहे हैं कि प्रूड है इसे देखिए सीवनी में क्या गाई से ऐसा रेलवेट चलता हूं उस तरफ कभी मैं आपको नजारा देखाता हूं तो गाइस हम लोग चल रहा है ऊपर चलके देखते हैं कि रेल्वे स्टेशन का व्यूव कितना ऐसा लगता है और लगता गाईस मैं जानी रहा हूं कि लेके मैं आप लोग को दिखाने के लिए ही बस टिकेट खर कैसा लिखता है तो यह देखिए प्रिके का लिखता है गाइजी देखिए कितना बड़ा रेल बेस्केशन है अब यह जाली लगी है जाली के करना आपको समझ में नहीं आ रहा होगा कि इसा कि देखिए्ड़ा एठीड़ सूरच को देखिए by और यह रेल चसे निकल जाएंगे और मैं आपको यहां तो वाइस अभी तो हम उपर चल रहा है और चल के देखिए जवालपूर का रेलवे स्टेशन कि इसकी मिहाना का बाज आ रही गाई तो हम और आप चलते हैं लेट फार्म कि यहां पर चलते हैं चल के देखते हैं फिर उस तरफ से बार निकल जाएंगे काईसि कि मैं उतर रहा हूं उतर के कि प्लेट फार्म दो है गाईस दो और तीन हे ना I'm प्लेट फार्मं में ये लेखिये और 60 रहा तो इस बादे कि पितनी जाला भीरे आप इकितनी जाला भीरे में जाला भीरे एकितनी जाला भीरे गिए तो वाइस हम लोग ऊपर चड़ते हैं और चड़के उस तरब निकल जाएंगे हम लोग अभी इस तरफ से आए थे और अब इस तरफ से चले चलेंगे और गाइस बहुत प्यारा लग रहा है जवालपूर का रेलेश्टेशन और बहुत मज़ा आ रहा है गाइस उसकी तूप्र नमर्म के इस चले पर उस जाने वाले इस पेशरटेशन रही है तो बेखा लूग जाने बादरा के और जाने वाली स्पेशरटेशन रही है यहल एउ एग निलगता है फकूल में हम लोग निकलते हैं बाहर है तो हम लोग बाहर चलते हैं बाहर का मैं आपको वीव दिखाता है कि आपको दिखाता हूं जाने से लेके और चीछ की सुधा है जाने से लेकर हर चीच की सुधा एक यहां मैं अब आपको वहां पर लेके और कि अब बहुर्ण निकलते हैं कि वह लोग निकलते हैं तो निकल के आपको बहुर्ण का व्यू दिखाऊंगा दिए कि हाँ प्रतिछाला है यहां टिकेट बगेर इन दिए यहां पर टिकेट बगेरा में मिलती है टिकेट बगेरा आप ओनलाइन भी करा सकते हैं यहां पर लोग बैठे हुए हैं यहां जिसकी ट्रेन नहीं आई है वह यहां पर बैठके इंतिजार कर रहा है तो हम बहुर्ण निकल चुके हैं हम उस तरफ से घुसेते पीछे से और थैrek है इस तरफ से भी बहुत सुम्दर ना जा रहा है उस तरफसे घर में इस तरफ से भी गाईज ब्रत अजा रहा है चया और यह दीजाय और披िरारे में किता इस फ airport दिजाइन लग रही हैं तो हम उख़े.घ्ण सक्यित्यंृ प्यारी थिजाइन फेलीजिक लिए यह चोटी लाइन जो पहले चलती थी जबलपूर से जबलपूर नैनपूर जनवारा नागपूर पैसिंजर ट्रेन जो थी यह उसका रेल का डपा यहां पर मीजियम के तौर पर राखा गया है और यह देखिए इसमें तो सफर मैंने भी किया हूँ देखिए यह बस तरफ देखिए आप ने जो के उले से जो चलता था इंद रेल का इंजन वह उस तरफ है और इस तरफ में यह चोटी लाइन का रेल का डब्बा है और और वाइस ही दिख रहे हैं आप मेरे पीछे यह देखिए पीछे का आप दोनों तरफ से भी आओगे तो आप कहीं से भी आओ आपको टिकेट बगेरा कुछ सब कुछ मिल जाएगी और यह मेरे पीछे देखिए गाइस कि देखिए और फ्रेंड का व्युक्त है कि इस तरीकी का भी यह देखिए ट्रेन है और अभी देखिए ट्रेन कित्ता प्रेंड है कि दिखी इस्ताफ यह दो चोहरा में मतलब हरन भगेरा यह ऐसे बना दी है यह देखिए कि आरा व्यू लग रहा है कि अन्यार चौनल लग रहा है भी कि लेखे गाईस पीछे का भी और गाईस यह पीछे रिल्बेटेशन उस तरफ का फ्रेंड बहुत खुफिरत लगए इस तरफ मेरे को लग रहा है कि मैं उस तरफ है पीछे और इस तरह पीछे का हिस्सा भी बहुत अच्छा है तो गाइस मैं अपने वीडियो का एंड करता हूँ और मैंने जो आपको जवलपुर का रेलवेटेशन दिखाया हूँ गाइस तो कैसा लगा है हमारा ये वीडियो और अगर वीडियो जरा सा भी गाइस अच्छा लगा हो तो लाइक करिए शेयर करिए हाँ दोस्तो रहें खुस रहें तो हिंदुस्तान जिन्दाबाद बाए बाए